दोस्तों, हमारे इंडिया की स्मार्टफोन कंपनी लावा स्मार्टफोन के अलावा फीचर्स फोन, मोबाइल एसेसरीज, साथ ही Power Bank भी बनाती है। दोस्तों, कुछ ही समय पहले लावा कंपनी 10,000 mAh का Power Bank लेके आई थी जिसका नाम है PB11, लेकिन अभी दोस्तों इसका नया Power Bank आ गया है 10,000 mAh के साथ, इसका नाम है PB22। तो ये साढ़े बाईस वॉट की Fast Charging के साथ आ रहा है Power Bank. बॉक्स का पैकिंग काफी बढ़िया किया गया है, रेड कलर का ये बॉक्स, जहां पर आपको ये दो कलर वेरिएंट में मिलेगा। Power Bank का डिजाइन दिख रहा है दोस्तों व्हाइट और ब्लैक कलर में। लावा एलिमेंट यहां पर लिखा हुआ है। दस हजार एम एच का Power Bank है, साढ़े बाईस वॉट का Fast Charging सपोर्ट करता है। बैक साइड में स्पेसिफिकेशन को देखिए दोस्तों, battery type lithium polymer battery आपको इसमें मिलती है। कैपेसिटी है इसकी दस हजार एम एच की, आउटपुट साढ़े बाईस वॉट की, इनपुट और यहाँ पर इनपुट में देखें दोस्तों तो यहाँ पर डीसी माइक्रो और डीसी टाइप सी यहाँ पर मेंशन है और यहाँ पर बोल्ड को मेंशन किया हुआ है। 18 वॉट मैक्सिमम यहाँ पर दिया गया है दोस्तों। इसके अलावा आउटपुट को भी मेंशन किया हुआ है, यहाँ पर देख सकते हैं फास्ट चार्ज साढ़े बाईस watt maximum, type C power delivery PD twenty watt maximum यहाँ पर लिखा हुआ है। प्रोटोकॉल सपोर्ट, प्रोटेक्शन भी आपको काफी सारे मिल जाते हैं। बॉक्स प्राइस को देखिए उन्नीस सौ निन्यानवे रुपए लिखा हुआ है, लेकिन ये 50% डिस्काउंट के साथ मात्र हजार रुपए में मिल जाएगा आपको दोस्तों। इसके अलावा अगस्त 2024 में बना है ये Power Bank. बाकी इसके जो टोल फ्री नंबर है यहाँ पर कस्टमर केयर नंबर और इसकी वेबसाइट को मेंशन किया हुआ है, एड्रेस भी मेंशन किया है कंपनी ने। नीचे देखें तो मेड इन इंडिया का यहाँ पर लोगो हमें देखने को मिलता है। तो चलिए दोस्तों फटाफट से इस Power Bank को अनबॉक्स करना शुरू करते हैं। तब तक आप भी चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि ऐसी वीडियोस आपके लिए हम यहाँ पर रेगुलर लाते रहते हैं। Power Bank के बॉक्स के अंदर आपको मिलती है एक type C to type C USB cable, काफी अच्छी लेंथ और क्वालिटी है दोस्तों। यहाँ पर देख सकते हैं काफी मजबूत केबल मिल जाती है। हम आते हैं डायरेक्ट Power Bank पर, तो यहाँ पर काफी अच्छी पैकिंग की गई है। सबसे पहले इस लेमिनेशन को हम यहाँ से रिमूव कर देते हैं ताकि जो Power Bank है वो अच्छे से हमें देखने को मिल जाए। प्लास्टिक पॉलीकार्बोनेट बॉडी के साथ आ रहा है दोस्तों, और यहाँ पर काफी अच्छी मैट फिनिशिंग और रिजेस हैं जिन पर ग्रिप अच्छी बन जाएगी। लावा की ब्रांडिंग, यहाँ पर इंडिकेटर लाइट, यहाँ पर जैसे हम इस की को प्रेस करेंगे तो यहाँ पर ये दिखा देता है। तो चार लाइटें आपको नजर आएंगी। अगर फुल लाइट होंगे तो 100%, तीन लाइट होंगे तो 75, दो लाइट होंगे तो 50 और एक लाइट होगी तो 25% को मेंशन करेगा। बैक साइड में देखें तो यहाँ पर कुछ डिटेल्स को मेंशन किया हुआ है। इस साइड देखें दोस्तों सारे पोर्ट आपको यहीं पर मिलेंगे दोस्तों। दो यूएसबी पोर्ट दिए गए हैं और यहाँ पर टाइप सी पोर्ट और एक माइक्रो यूएसबी पोर्ट मिल जाता है। तो इन हैंड फील ये Power Bank हाथ में भी आराम से आ जाता है दोस्तों। स्मार्टफोन से छोटा है ये, पॉकेट में भी इजीली आप इसे हैंडल कर सकते हैं। तो मुझे काफी बढ़िया क्वालिटी लगी इस Power Bank की। दोस्तों अगर आपके यहाँ इलेक्ट्रिसिटी का प्रॉब्लम रहता है या आपको कभी ट्रेवल करना हो और वहां आपको Power Bank की जरूरत तो पड़ती है, तब आप इसे परचेज कर सकते हैं। हजार रुपए इसकी कीमत है। कैसा लगा दोस्तों ये Power Bank आपको, क्या आप इसे परचेज करना चाहोगे? आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप सभी के जरूर कुछ ना कुछ काम आएगी।